VIRAT KOHLI है सेल्फिश, टीम के लिए नहीं बल्कि अपने रनों के लिए खेलते हैं VIRAT। नमस्कार, मेरा नाम है प्रियांशु नवानी और आप देख रहे हैं Sports Yaari। ये सभी बातें सुन के सभी को बहुत हैरानी होती है, लेकिन अब तक ये बातें जरूर चलती है। और इस बार एक पाकिस्तानी पूर्व क्रिकेटर ने VIRAT KOHLI को लेके एक बहुत बड़ा बयान दिया है, जहां पे यही बताया है कि VIRAT KOHLI पूरी तरह से सेल्फिश है और वो अपने रनों के लिए खेलते हैं। अब उस पाकिस्तानी पूर्व क्रिकेटर का नाम है मोहम्मद हफीज। हालांकि आपको बता दें कि VIRAT KOHLI को लेकर हमेशा यही चर्चा होती है कि VIRAT KOHLI अपने रनों के लिए खेलते हैं। VIRAT KOHLI जब सेंचुरी के पास पहुंचते हैं तो धीमा खेल जाते हैं, ऐसा बहुत सारे एक्सपर्ट्स और लोग भी कहते हैं। लेकिन मोहम्मद हफीज ने VIRAT KOHLI को लेकर क्या कहा यह आपको बता देते हैं। एक पॉडकास्ट चल रहा था जहां पे माइकल वॉन थे, जहां पे आपके एडम गिलक्रिस्ट थे और हफीज साहब भी थे। लेकिन हफीज ने वहां पे क्या कहा KOHLI को लेके, वो आपको जरा बता देते हैं। उन्होंने स्टेटमेंट दी, उन्होंने कहा कि भाई to me no matter whoever is playing, your intention and the way of playing should always aim towards winning the game. वही कह रहे हैं कि मुझे फर्क नहीं पड़ता कि कोई भी खेल रहा है, लेकिन आपका इंटेंशन हमेशा यही होना चाहिए कि आपकी टीम मैच जीते। और बाद में उसके ये कहा कि but if someone is hesitating to play big shots in his nineties, I won't accept it. वो यही कह रहे हैं कि भाई कोई खिलाड़ी अगर नाइंटीज के आसपास है और ज्यादा रिस्क नहीं ले रहा है, अपने शॉट्स नहीं खेल रहा है, इंटेंशन नहीं दिखा रहा है, तो वो चीज हफीज एक्सेप्ट नहीं करेंगे। हालांकि आपको बता दें कि हफीज साहब ने यह भी कहा था आपका अपनी शुरुआती स्टेटमेंट में कि VIRAT KOHLI को लेके जो उन्होंने SELFISH PLAYER का एक टैग लगाया था बहुत पहले, वो बिल्कुल सही है। उन्होंने उस बात को एडमिट करा जो उन्होंने पहले कहा था वो ठीक कहा था। आगे ये कहा कि after 95 if someone takes 5 balls to get his 100 and his intention changes after scoring 100, why can't he play the same shots he did at 95 or 92 runs? वो यही कह रहे हैं बार-बार कि 90s के पास आते ही जब कोई खिलाड़ी धीमा हो जाता है और थोड़ी बॉलें लेता है, थोड़ी ज्यादा बॉलें लेता है अपनी सेंचुरी तक पहुंचने के लिए, तो वो अपने शॉट जो उसके पास है पिटारे में वो क्यों नहीं खेलता है। For me the intent should always remain the same to add the best possible value to your team's victory. मतलब उन्होंने यहाँ पे ये बताया कि भैया VIRAT KOHLI या फिर किसी भी प्लेयर के पास, इनडायरेक्टली उन्होंने VIRAT KOHLI को ही टैग किया स्टेटमेंट में। उन्होंने यही कहा है कि इंटेंट हमेशा सेम ही रहना चाहिए खिलाड़ी का, चाहे जो मर्जी सिचुएशन हो, वहां पे सिचुएशन अगर डिमांड कर रही है कि आपको अपने शॉट्स खेलने चाहिए तो प्लेयर को अपने शॉट्स जरूर खेलने चाहिए अगर वो टीम के जीत के हक में है तो।
हालांकि आपको बता दें कि स्टेटमेंट में यहां पे आपको मेंशन नहीं करा हुआ हमने, लेकिन हफीज साहब ने यह भी बताया कि साउथ अफ्रीका के सामने ओडीआई वर्ल्ड कप में जो VIRAT KOHLI ने पारी खेली थी, वहां पे भी जब सेंचुरी के आसपास पहुंचे थे VIRAT तो थोड़ा धीमा हो गए थे, है ना जी। बट टीम इंडिया वो मैच जीती थी, ये चीज तो हफीज जी ने बिल्कुल भी नहीं देखी। VIRAT KOHLI वहां पे नहीं टिकते, स्पिनर्स को ढंग से ना खेलते, क्योंकि वहां पे उस ट्रैक पे बॉल बहुत ज्यादा टर्न कर रही थी। अब स्पिनर्स को जिस हिसाब से खेलना था वो VIRAT KOHLI और श्रेयस अय्यर ने बहुत अच्छे से टैकल किया था, लेकिन हफीज ने टारगेट किसको किया? VIRAT KOHLI को टारगेट किया। पर बात यही है कि हर कोई हमेशा VIRAT KOHLI को टारगेट करता है जब उनका खराब दौर चल रहा होता है तो। हालांकि दौर भी खराब नहीं चल रहा, सिर्फ पिछले चार मैच थोड़े खराब गए हैं। एंड एक बार अगर एक पारी आ गई ना VIRAT की, तो उसके बाद यही लोग हैं जो चुप हो जाएंगे, उसके बाद कोई बातें नहीं करेंगे। लेकिन इस पूरे के पूरे मुद्दे पे आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यू है? क्या आपको भी लगता है कि VIRAT KOHLI सच में सेंचुरी के पास आते हुए थोड़ा सा धीमा हो जाते हैं? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। बट अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।